हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं देवी प्राची का संपूर्ण जीवन परिचय। प्राची देवी एक भारतीय kathavachak और भजन गायिका हैं जो भक्तों को श्रीमद् भागवत गीता, रामचरितमानस, महाभारत, पद्म पुराण, गरुड़ पुराण और अग्नि पुराण जैसे कई अन्य लोकप्रिय शास्त्रों के संदर्भों से भगवान की लीलाओं से रूबरू कराती हैं। प्राची देवी का जन्म और पालन पोषण मध्य प्रदेश के जबलपुर में हुआ था। वह आध्यात्मिक परिवेश में पली बढ़ी और उन्होंने बहुत कम उम्र में भजन और भगवत गीता के छंदों का पाठ करना शुरू कर दिया था। उनके पिता भगवत गीता के उपदेशक हैं और उनके जन्म के समय नवजात शिशु की एक झलक पाने के लिए देश भर के कई संतों और आध्यात्मिक हस्तियों ने उनके घर का दौरा किया और उन्होंने भविष्यवाणी की लड़की एक प्रभावशाली व्यक्ति बनेगी। प्राची देवी को भागवत कथा का ज्ञान दादा पम बाबूलाल शुक्ल से मिला। जब वह पाँच वर्ष की हुई तो उन्होंने पूरी भगवत गीता का पाठ किया। वह अपने धाराप्रवाह पाठ से दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देती हैं। प्राची देवी विभिन्न भारतीय धार्मिक ग्रंथों की एक लोकप्रिय उपदेशक हैं, विशेष रूप से भगवत गीता और रामकथा की। इन शास्त्रों के छंदों का पाठ करते हुए वह रामचरितमानस, महाभारत, पद्म पुराण, गरुड़ पुराण और अग्नि पुराण जैसे कई अन्य लोकप्रिय शास्त्रों के संदर्भों का हवाला देती हैं। प्राची देवी ने बारहवीं कक्षा की पढ़ाई पूरी करने के बाद सिविल सर्विसेज की तैयारी करना शुरू कर दिया था, लेकिन पिता द्वारा मिले श्रीमद् भागवत गीता का ज्ञान लोगों तक प्रसारित करने के लिए उन्होंने सिविल परीक्षा की तैयारी करना छोड़ दिया। भारत के अलावा उन्होंने यूनाइटेड किंगडम, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका सहित कई अन्य देशों में भी धार्मिक ग्रंथों का प्रचार किया है। उन्हें संगीत सुनना और हारमोनियम बजाना बहुत पसंद है। प्राची देवी के सत्संगों को भारत के कई लोकप्रिय भक्ति चैनलों पर दिखाया जाता है। साध्वी प्राची देवी को जानवरों से काफी लगाव है और उन्हें कई स्थानों पर जानवरों के साथ प्यार दुलार करते हुए देखा जाता है। प्राची देवी राजदीप विद्यालय की प्रिंसिपल हैं जो मध्य प्रदेश के शहर जबलपुर में स्थित है।